Hello students, welcome to Brilliant Minds. I am Aarti, your maths teacher. आज हम स्टार्ट करेंगे अपनी क्लास सेवन की बुक Super Maths Star में से chapter number five sets exercise 5.1 question number three से। लास्ट वीडियो में हमने इस चैप्टर के डिटेल इंट्रोडक्शन एंड एक्सरसाइज अपनी ऑलरेडी स्टार्ट कर ली थी 5.1 और क्वेश्चन 1 एंड 2 भी कंप्लीट कर लिए थे। एंड I hope आप सबने वो वीडियो देख भी ली और सबको क्वेश्चन अच्छे से क्लियर है और इंट्रोडक्शन भी अच्छे से अंडरस्टैंड कर लिया। अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री से। एंड इससे पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है then subscribe the channel and press the bell icon, जिससे आपके पास न्यू वीडियोस की भी नोटिफिकेशन टाइमली आती रहे। And also like the video and share this video with your friends. अब देखिए एक्सरसाइज 5.1 में क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है हमारा। क्वेश्चन नंबर थ्री में आपको बताना है कि write these sets in the roster method और सेट बिल्डर फॉर्म। अब आप देखिए हमने ऑलरेडी मेथड्स को समझ लिया है कि कौन सा फॉर्म कैसे होती है, रोस्टर फॉर्म कैसे लिखना है, इंट्रोडक्शन में हमने देखा था, सेट बिल्डर फॉर्म। इसलिए आप सबको पहले फर्स्ट वीडियो देखनी है, जिन स्टूडेंट से नहीं देखी तो आपको डिस्क्रिप्शन में आपकी एक पूरी प्लेलिस्ट मैंने बनाई हुई है class seven super maths star, आप उससे जाके सारी वीडियोस देख सकते हैं। तो पहले फर्स्ट वीडियो देख लीजिए, उसमें इंट्रोडक्शन है तो आपको बेसिक कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। अब देखिए हमारे पास फोर पार्ट्स हैं, हमने ईच पार्ट को रोस्टर फॉर्म में भी लिखना है और सेट बिल्डर फॉर्म में भी लिखना है। सबसे पहला है हमारा part one, the set of whole numbers less than nine. अब देखिए लेस देन नाइन कितने होल नंबर्स हैं आपके होल नंबर स्टार्ट। अब देखिए जब भी हम सेट लिखते हैं आप सबको पता है सेट के करली ब्रैकेट स्टार्ट करनी है। होल नंबर स्टार्ट होते हैं ज़ीरो से, तो पहले आप लिखेंगे zero one two three four five six seven and eight, क्योंकि आपको कौन कितने नंबर्स लेने हैं, लेस देन नाइन। देखिए लेस देन नाइन लेना है हमें, तो ये हो गई इसकी रोस्टर मेथड में। अब आपको सेट बिल्डर फॉर्म लिखनी है, तो सेट बिल्डर फॉर्म में सबसे पहले क्या लिखते होते हैं, आप लिखेंगे एक्स, देन ये आप बनाएंगे किसको हम क्या बोलते हैं, सच that x किसको बिलोंग कर रहा है, बिलोंग टू का सिंबल बनाएंगे आप, x belongs to whole number, then comma हमारा एक्स क्या है, लेस देन नाइन, ये हमने इसको रिप्रेजेंट कर दिया सेट बिल्डर फॉर्म में। अब नेक्स्ट देखिए आपका set of natural numbers less than और equal to five, set of natural numbers less than और इक्वल टू फाइव। अब देखिए हमारा आंसर आ गया वन टू थ्री फोर फाइव। हमारे जो नेचुरल नंबर्स हैं वो लेस देन और इक्वल टू फाइव थे, तो फाइव भी आप इंक्लूड करेंगे। देन अब यहाँ पर आपके पास क्या आएगा, आप सेट बिल्डर फॉर्म जब लिखेंगे तो आप लिखेंगे x such that x belongs to नेचुरल नंबर, आप कैपिटल एन लिखेंगे, यहाँ आपका नेचुरल नंबर को बिलोंग कर रहा है, and x is less than और इक्वल टू फाइव। अब देखिए जब हम ऐसे लिखते हैं एक्स लेस देन फाइव, ये किसका सिंबल है, सिर्फ लेस देन का। जब आप ये लिख रहे हैं साथ में ये सिंबल बना रहे हैं तो ये रिप्रेजेंट कर रहा है इक्वल टू को, तो यहाँ पे ये रिप्रेजेंट कर रहा है, ये साइन हो गया आपका लेस देन और इक्वल टू का, x is less than और इक्वल टू फाइव। नेक्स्ट है हमारे पास set of even natural number less than twenty. Even natural number है, नेचुरल नंबर स्टार्ट कहाँ से होते हैं, नेचुरल नंबर स्टार्ट होते हैं वन से। इवन लेना है तो सबसे पहले आप टू लिखेंगे, then four, then six, eight, ten, twelve, fourteen, then sixteen and eighteen, because आपको ट्वेंटी से लेस लेनी थी तो ये सारे इवन नंबर्स हैं जो ट्वेंटी से लेस देन है। देन हमें लिखनी है सेट बिल्डर फॉर्म। अब देखिए जब आपको सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना है, रिप्रेजेंट करना है, सबसे पहले तो लिखेंगे कि एक्स सच that, but यहाँ पर आपने ध्यान से देखना है जो आपके नंबर्स हैं ये सारे के सारे क्या हैं, इवन नंबर्स। तो हम इवन नंबर्स को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे वो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपने ध्यान से समझना है। यहाँ पर आप ये तो ऐसे ही लिखेंगे कि एक्स सच that, यहाँ पे हमारा एक्स किसको बिलोंग कर रहा है, सीधा जो एक्स आपका है वो सीधा नेचुरल नंबर को बिलोंग हम नहीं लिख सकते क्योंकि एक्स नेचुरल नंबर्स ही हैं, ये आपने ध्यान देना है, एक्स आपका नेचुरल नंबर ही है बट इवन नेचुरल नंबर है। तो यहाँ पे हम जो हम बिलोंग्स टू का सिंबल बनाते हैं ना, देखिए x belongs to natural number लिख सकते हो आप, x belongs to whole number हो सकता है, एक्स बिलोंग्स टू इंटीजर्स भी हो सकता है, पर सीधा हम इवन नंबर्स को ऐसे रिप्रेजेंट नहीं कर सकते। अब देखिए यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, एक्स सच that x, अब हमारा x किसके इक्वल है, टू एन। अब मैंने टू एन क्यों लिखा, अभी मैंने आपको समझाया कि हम सीधा x belongs to natural number whole number नहीं लिख सकते, सीधा इसलिए क्वेश्चन तो नेचुरल नंबर का है बिकॉज यहाँ पे इवन नंबर्स हैं। तो टू एन किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, एन हमारा कोई नेचुरल नंबर हो सकता है और जब भी हम किसी नेचुरल नंबर से टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो इवन नंबर्स ही आएंगे। देखिए एग्जाम्पल के थ्रू भी समझते हैं, पहले हम इसके सेट बिल्डर फॉर्म लिखते हैं। एन हमारा बिलोंग कर रहा है नेचुरल नंबर को एंड आपका एन है लेस देन टेन। अब आपको मैं अच्छे से एक्सप्लेन करती हूँ कि हम इसको कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो देखिए अब आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे समझिए, अगर आपका एन हम क्या लिख रहे हैं, हमारा एन नेचुरल नंबर है और आपका एन लेस देन भी है, किससे, एन है less than ten. It means अगर एन लेस देन टेन है तो वो नेचुरल नंबर भी है one two three four five six seven eight and nine. अब आपने देखा जब भी हम लिखते हैं एक्स बिलोंग्स टू समथिंग या n belongs to something natural number, लेकिन नेचुरल नंबर तो वन से स्टार्ट होंगे तो हमें सीरियल ऑर्डर में ही लेने हैं यहाँ पर, जैसे हमने इस टाइम भी लिए हैं।
अब आपको क्या करना है, देखिए जैसे मैंने क्वेश्चन में रिप्रेजेंट कर लिया कि हमारा x क्या है टू एन, तो यहाँ पे हम लिखते हैं x is equal to two n. तो अब आपका फर्स्ट पार्ट के लिए मुझे फर्स्ट वैल्यू चाहिए, जैसे ये वैल्यू है तो कैसे आएगी टू इंटू वन, क्योंकि n फर्स्ट टाइम n की वैल्यू क्या है वन, तो टू वन ज़ा टू। जब आप x की वैल्यू टू पुट करेंगे, n की वैल्यू टू पुट करेंगे तो टू टू ज़ा फोर। जब आप n की वैल्यू टू थ्री पुट करेंगे तो टू थ्री ज़ा सिक्स आ गया। जब आप n की वैल्यू फोर पुट करेंगे तो टू फोर ज़ा एट एंड सो ऑन, आपके पास सारे नेचुरल नंबर आ जाएंगे। अब आप देखिए हमारा आंसर क्या आ गया, x is equal to two n, x such that x is equal to two n, n belongs to natural number and n is less than ten. और हमने अभी अभी रफ में भी समझ लिया था, सारा अच्छे से अंडरस्टैंड कर लिया था कि जो हमारा x है वो एक इवन नंबर था और हमने n को नेचुरल नंबर ले लिया, सारी वैल्यूज़ को फाइंड कर लिया बिकॉज ये टू का मल्टीपल ही था। देन देखिए आपका fourth part, the set of natural number divisible by four, four से डिवाइड हो रहे हैं एंड लेस देन फोर्टी हैं, तो जो नंबर फोर से डिवाइड हो रहे हैं वो कौन कौन से नंबर्स होंगे। तो देखिए सबसे पहले आएगा फोर, देन आपके पास आ गया एट, फोर का टेबल लिखना है आपको, then twelve, sixteen, twenty, twenty four, twenty eight, then thirty two, thirty six and देखिए वहाँ पे लेस देन फोर्टी, तो इसके बाद फोर्टी ही आना था आपके पास, तो आपको वो नहीं लिखना, ये आपका लास्ट नंबर है। हमने सारे वो नंबर्स लिख दिए नेचुरल नंबर लेस देन फोर्टी जो फोर पे डिवाइड हो रहे हैं। अब आपको लिखनी है सेट बिल्डर फॉर्म, तो आप लिखेंगे x such that x is equal to four n. जैसे हमने लास्ट क्वेश्चन में ये टू के मल्टीपल थे, सारे टू पे डिवाइड हो रहे थे, तो हमने टू एन लिखा। अब हमने लिख देना है फोर एन। अगेन आपका एन बिलोंग कर रहा है नेचुरल नंबर को और आपका जो एन है वो लेस देन टेन है, अगेन लेस देन टेन। वो हम एक एग्जाम्पल के थ्रू अभी समझ लेंगे, जैसे हमने लास्ट क्वेश्चन में भी देखा था। तो सपोज अगर हम यहाँ पे ये लिख रहे हैं कि हमारा x फोर एन है और आपका फोर एन और एन आपका है नेचुरल नंबर, और नेचुरल नंबर भी कौन से, लेस देन टेन। अब लेस देन टेन क्यों लिए, देखिए less than ten means one two three four five six seven eight and nine. अगर आप ध्यान से देखें आपका x है फोर एन जो हमने अभी अभी लिखा है, तो फोर इंटू वन एन की सारी वैल्यूज़ को पुट कर लीजिए, फोर वन ज़ा फोर, देन एन की सेकेंड वैल्यू को पुट कीजिए एट, देन थर्ड वैल्यू को पुट करके देखिए ट्वेल्व। तो देखिए आपके पास सारे वही नंबर आ रहे हैं जो फोर पे डिवाइड हो रहे हैं। लास्ट नंबर देखिए, लास्ट क्या है नाइन, तो फोर इंटू नाइन थर्टी सिक्स। इससे ज़्यादा नंबर हमें नहीं चाहिए थे, इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा कि हमारा एन लेस देन टेन है। चलिए अब करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आई होप आपको क्वेश्चन नंबर थ्री अच्छे से क्लियर है।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में हमारे पास है write these set in set builder form and in the description method. अब हमें सेट बिल्डर फॉर्म और डिस्क्रिप्शन में देने हैं, रोस्टर में हमें दिए हुए हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं अपनी set builder form. Set builder form में हमें कैसे लिखना होता है, हम लिखेंगे एक्स सच डैट एक्स। अब एक्स हमारा किसको बिलोंग कर रहा है, अब फर्स्ट पहले ध्यान से हमें नंबर्स को देखना है। तो आप ध्यान से देखिए जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वहाँ पे है one two three four six eight twelve sixteen twenty four and forty eight. अब देखिए इनमें कोई कॉमन नहीं, ना तो वन के सिंपल नेचुरल नंबर भी नहीं है ऑर्डर में, इवन नंबर्स भी नहीं है और ऑड नंबर्स भी नहीं है। किसी भी टेबल में एक साथ भी सारे नंबर्स नहीं जा रहे। तो आपको ये ध्यान से देखना है ये क्या हो सकते हैं, पैटर्न को एनालाइज करना है। तो अगर हम ध्यान से देखें ऑर्डर में नेचुरल नंबर्स भी नहीं है, इवन नंबर्स भी नहीं है, ओनली उनने ऑड नंबर भी नहीं लिए, नेचुरल ऑड नंबर। तो ये नंबर क्या हो सकते हैं, तो अगर आप ध्यान से देखें तो आपको पता चल जाएगा ये फोर्टी एट के फैक्टर्स हैं। फैक्टर्स क्या होते हैं, जो नंबर जिन जिन टेबल पे वो नंबर जा सकता है। फोर्टी एट वन के टेबल में भी आता है। और अगर आपको किसी भी नंबर के फैक्टर्स ढूंढने हैं तो आप ऐसे ढूंढ सकते हैं, स्टार्टिंग कर सकते हैं वन से कि वन पे फोर्टी एट आता है तो one into forty eight forty eight ही आएगा आपके पास। देन टू के टेबल में भी जाता है, आप कैसे देख सकते हैं फोर्टी एट को टू से डिवाइड करके, बट आपको पता ही है फोर्टी एट इवन नंबर है तो वो टू के टेबल में जाएगा। फोर्टी एट ट्वेंटी फोर ना, वो आप फोर्टी एट को टू से डिवाइड करके ढूंढ सकते हैं कि किस नंबर पे जाएगा। देन आपके पास आ गया अगेन फोर्टी एट। Then three के टेबल में भी नंबर जाता है, इसका डिविजिबिलिटी रूल भी आप चेक कर सकते हैं। फोर प्लस एट होता है ट्वेल्व और ट्वेल्व थ्री के टेबल में जाता है। तो कहाँ पे जाता है वो आपको कैसे देखना है, फोर्टी एट को थ्री से डिवाइड करके देखिए, थ्री वन ज़ा थ्री वन ज़ा थ्री, देन थ्री सिक्स ज़ा, तो सिक्सटीन आ गया। और ये हम क्यों कर रहे हैं, आपको दिखाने के लिए कि आपको क्लैरिटी हो जाए, ये सारे फैक्टर्स ही हैं फोर्टी एट के। देन फोर के टेबल में गया, फोर ट्वेल्व ज़ा फोर्टी एट, देन फाइव पे नहीं जा सकता, सिक्स पे गया, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, सेवन पे नहीं जाता, देन जाता है एट पे, एट सिक्स ज़ा। अब देखिए जब भी आपको कोई रिपीटिंग कॉम्बिनेशन मिल जाए, यहाँ पे रिपीट हो रहा है ना, अब मैंने बोला सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, देन नेक्स्ट आ जाएगा एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, तो यहाँ पे तो रिपीट हो रहा है, तो आपको रिपीटिंग नंबर लिखने की कोई नीड नहीं है, हम ये सारे नंबर्स ले लेंगे। देखिए ये सारे, ये सारे ही हमारे फैक्टर्स हैं, क्योंकि अब सारे यही रिपीट होंगे। तो देखिए आपके भी नंबर यही थे, वन टू थ्री फोर सिक्स, यहाँ तक सिक्स, then eight twelve sixteen twenty four और फोर्टी एट, ये सारे ही किसके फैक्टर्स हैं, फोर्टी एट के फैक्टर्स हैं। अब देखिए यहाँ पर हम सिंपल लिख देंगे x such that x is a, x हमारे पास क्या है, x is a फैक्टर ऑफ 48, क्योंकि हमने देखा x क्या है, सारे के सारे 48 के फैक्टर्स हैं, क्योंकि कोई ऑर्डर में नेचुरल नंबर नहीं है जहाँ हम सीधा लिख दें कि x belongs to natural number x this, सिर्फ सिंपल आप लिख सकते हैं x क्या है 48 के फैक्टर, आप ऐसे भी लिख सकते हैं। अब डिस्क्रिप्शन में क्या देना है, डिस्क्रिप्शन में x सच डैट नहीं लिखना होता, सिंपल हमने लिख देना है फैक्टर्स ऑफ 48, सिर्फ एक डिस्क्रिप्शन देनी है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 4 8 12 एंड 16, ये 4 के टेबल में जाते हैं। देन तो आप सबसे पहले देखिए डिस्क्रिप्शन लिखेंगे तो आपको ज़्यादा क्लैरिटी होगी कि ये क्या है, फर्स्ट 4 मल्टीपल्स ऑफ 4। तो हम यहाँ पे लिखते हैं फर्स्ट 4 मल्टीपल्स ऑफ 4, 4 के फर्स्ट 4 मल्टीपल्स हैं, तो हमने लिख दिया फर्स्ट 4 मल्टीपल्स ऑफ 4। अब डिस्क्रिप्शन में आप क्या सेट बिल्डर फॉर्म में क्या लिखेंगे, x such that x belongs to. अब यहाँ पे तुम सीधी लाइन ऐसे नहीं लिख सकते, फैक्टर्स हैं तो आप लिख सकते हैं, पर आपको पता है मल्टीपल्स को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। हम लिख सकते हैं हमारा x है 4n, वेयर n हमारा एक नेचुरल नंबर है, n belongs to natural number and n is less than और इक्वल टू 4। लेस देन और इक्वल टू 4 कैसे, देखिए अगर आपका n 1 2 3 और 4 है तो जब आप सबसे पहले x की वैल्यू पुट करेंगे that is 4n, 4 into 1 put करेंगे 4 आएगी, 4 इंटू 2 करेंगे 8, 4 इंटू 3 12 एंड 4 इंटू 4 आ जाएगा 16 आपके पास। अब नेक्स्ट है हमारे पास, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपके पास अप्रैल, जून, सितंबर एंड नवंबर। और ध्यान से देखिए ये सारे वो 4 मंथ्स हैं जिसमें 30 डेज होते हैं, तो आपका एक सेट ही है, यूनिक सेट है जिन्होंने बताया। अब आप लिख सकते हैं सेट बिल्डर फॉर्म में x such that x is a month, एक ऐसा मंथ है, x is a month of the year, पूरे ईयर में से ऐसे मंथ हैं ये having 30 days, having 30 days. Then description में आपको क्या लिखना है, सेम बट x नहीं लिखना, month of the year having 30 days. Again आपको बस यहाँ पे जब हम डिस्क्रिप्शन में फॉर्म लिखते हैं तो हम यहाँ पे x such that x belongs to something नहीं लिखते। अब आप अपना फोर्थ पार्ट देखिए, इस कॉम्बिनेशन में आपको क्या दिख रहा है, 2 3 5 7 11, ये सारे के सारे 19 तक आपके प्राइम नंबर्स हैं। और प्राइम नंबर्स कौन से नंबर होते हैं, जो अपने ही टेबल में जाते हैं। तो x सच डैट, अब x क्या है, x is a prime number. Again हम यहाँ पे ऐसे क्यों लिखते हैं, देखिए हम नंबर ऑफ ईयर जैसे था, ये डेज का था, तो आप कैसे बताओगे कि मंथ्स ही है ना, x is a month of the year, तो आपको स्टेटमेंट ही लिखनी होती है। तो यहाँ पे हम स्टेटमेंट ही लिखेंगे, x is a prime नंबर, और प्राइम नंबर कौन से हैं? लेस देन ट्वेंटी, क्योंकि नाइनटीन तक आए, लेस देन ट्वेंटी। देन डिस्क्रिप्शन में हम सिंपल लिख देंगे prime numbers, prime numbers less than, less than twenty. तो ये आ गया हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ के भी फोर्थ पार्ट का आंसर। अब हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन नंबर फाइव में हमें रोस्टर मेथड और डिस्क्रिप्शन मेथड में लिखना है अपने ईच एंड एवरी सेट को। हमें सेट किसमें दिए हुए हैं? हमें सेट दिए हैं सेट बिल्डर फॉर्म में। जैसा फर्स्ट देखिए अपना x such that x is a negative integer and x is greater than, ये साइन किसका, x की साइड uh, ऐसे ओपन है तो ये आपका ग्रेटर देन का साइन है, x greater than minus five. अब आप देखिए आपको कैसे वैल्यू लेनी है। सबसे पहले रोस्टेड फॉर्म लिखनी है तो आपके लिए बहुत ईजी है। x आपके सारे नेगेटिव नंबर्स हैं एंड फाइव माइनस फाइव से बड़ा नंबर कौन सा होगा? माइनस फोर। आपको पता है इंटीजर्स में जितना, जैसे अगर वन है तो वो टू से बड़ा है, थ्री है तो वो किससे बड़ा है? फोर से बड़ा है। ऐसे ही जो फोर है वो फाइव से बड़ा है। जैसे ये हमारी नंबर लाइन होती है, ये आ गया आपका ज़ीरो वन टू थ्री, ये पॉजिटिव नंबर है, minus one minus two minus three. सबसे बड़ा नेगेटिव नंबर कौन सा है? Minus one, and then so on decrease होते जाएंगे। माइनस टू वन से लेस देन है, माइनस थ्री टू से भी स्मॉलर है, तो सो ऑन ऐसे चलते जाएंगे। देन अब देखिए माइनस फोर आएगा आपके पास, माइनस फोर के बाद आप लिखेंगे minus three minus two and minus one, क्योंकि आपको नेगेटिव इंटीजर्स लेने हैं ओनली, तो नेगेटिव नंबर माइनस वन तक ही आएंगे। और एक्स क्या है? माइनस फाइव से ग्रेटर देन, तो यही फोर नंबर है जो माइनस वन से बड़े हैं। अब डिस्क्रिप्शन में क्या लिखेंगे हम? डिस्क्रिप्शन में लिख सकते हैं नेगेटिव इंटीजर्स, नेगेटिव इंटीजर्स, क्योंकि हमारे है ही नेगेटिव नंबर सारे हैं ना, नेगेटिव इंटीजर्स ग्रेटर देन, क्योंकि एक्स ग्रेटर देन है, ग्रेटर देन माइनस फाइव। डिस्क्रिप्शन लिखना तो आपके लिए बहुत सिंपल होगा। चलिए अब नेक्स्ट पढ़ते हैं। X is a multiple of three, x क्या है? थ्री का मल्टीपल, देन थ्री के टेबल में जाएगा, and x is less than और इक्वल टू ट्वेंटी सेवन। सबसे पहले क्या आएगा? थ्री, देन सिक्स, नाइन, ट्वेल्व, आपको थ्री का टेबल लिखना है, fifteen, eighteen, twenty one, then twenty four, and then हम क्या लिख देंगे? ट्वेंटी सेवन, क्योंकि यहाँ पे इक्वल टू का भी साइन है, लेस देन और इक्वल टू, तो ट्वेंटी सेवन भी काउंट करेंगे हम।
अब हम क्या लिख देंगे सेकंड पार्ट में कि हमारा डिस्क्रिप्शन मेथड जब हम लिखेंगे multiple of three less than और इक्वल टू ट्वेंटी सेवन। चलिए अब नेक्स्ट पार्ट करते हैं। X belongs to natural number and x is greater than, ये ग्रेटर देन का साइन है ना, एट एट लेस देन है एक्स से। जब एक्स के लिए बोलेंगे एक्स तो ग्रेटर देन है, तो x greater than eight and less than ten. Then अब ग्रेटर देन और लेस देन में कौन सा नंबर आएगा? एक्स से बड़ा नंबर, एट से बड़ा नंबर कौन सा है? नाइन। और टेन से छोटा नंबर कौन सा है? नेचुरल नंबर ओनली नाइन। तो आपके पास एक ही नंबर है, दैट इज नाइन। अब आपको डिस्क्रिप्शन फॉर्म भी लिखनी है इसकी। देखिए अब हमारे पास एक ही नंबर है, ओनली वन एलिमेंट है। डिस्क्रिप्शन में आप क्या लिख देंगे कि एन आपका नेचुरल नंबर है, जो हमारे पास डिस्क्रिप्शन है, एन हमारा क्या है? नेचुरल, एक्स हमारा है नेचुरल नंबर ग्रेटर देन, किससे ग्रेटर है? एट से। तो आप क्या लिखेंगे? Greater than eight but less than ten. Ten से छोटा है और एट से बड़ा था, एक ही नंबर है, दैट इज नाइन। अब देखिए नेक्स्ट है x is equal to n square, it means n कोई नंबर होगा उसका स्क्वायर करना है, तो ये हमें पहले सॉल्व करना होगा। एन हमारा जो है वो बिलोंग कर रहा है नेचुरल नंबर्स को और वो लेस देन थ्री लेने हैं। नेचुरल नंबर स्टार्ट कहाँ से होते हैं? वन से। तो फर्स्ट नंबर वन है, सेकंड टू है, तो आपको टू ही नंबर्स लेने हैं। अब हम करते हैं वैल्यूज पुट और यहाँ पे फाइंड कर लेते हैं। एक्स कैसे आएगा? एन स्क्वायर, सबसे पहले एक्स की वैल्यू फाइंड करने के लिए वन पुट करते हैं, वन वन ज़ा वन, देन पुट करते हैं टू, तो टू टू ज़ा हो गया फोर। अब देखिए दो ही नंबर्स थे, वन एंड टू हमने पुट कर लिए, तो हमारे पास आ गया वन एंड फोर। तो रोस्टर फॉर्म जब आप लिखेंगे तो आप लिखेंगे वन एंड फोर, टू ही एलिमेंट्स हैं हमारे। और अब ध्यान से देखिए टू एलिमेंट्स हैं क्या, ये हैं आपके first two square numbers. Then आप यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिख सकते हैं कि एक्स ये क्या है हमारे first two square numbers, first two square numbers. अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है एक्सरसाइज 5.1 का। क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमें दिया गया है if A is a set of factors of thirty two, thirty two के फैक्टर्स हैं सेट ए में और उसको हमें तीनों फॉर्म में लिखना है, डिस्क्रिप्शन मेथड में, set builder form and tabular form में। Tabular form means roster method ही आपको लिखना होता है। तो थर्टी टू के फैक्टर्स देखिए, थर्टी टू सबसे पहले वन के टेबल में जाएगा, देन टू, थ्री पे नहीं जाता, फोर पे जाता है। आपको क्या करना है, आप यहाँ पे करके भी देख सकते हैं। जैसे देखिए वन इंटू थर्टी टू आपके पास थर्टी टू ही है। जब आपको सारे फैक्टर्स ढूंढने हैं ना तो आप इस मेथड से फाइंड कर सकते हैं। देन थ्री के टेबल में नहीं जाता, फोर एट ज़ा थर्टी टू, फाइव के टेबल में, सिक्स के सेवन के टेबल में थर्टी टू नहीं आता। देन एट के टेबल में आएगा, एट फोर ज़ा, देन एक बार रिपीट हो गया ना, देखिए एट फोर ज़ा हो गया थर्टी टू, सब रिपीट होगा। अब कोई नंबर आपने और नहीं सोचना है, एक बार रिपीट हो गया ना, जैसे देखिए यहाँ पे फोर इंटू एट है और एट इंटू फोर आ गया, तो अब नेक्स्ट नंबर सिक्सटीन इंटू टू ही आएगा, रिपीट ही होना है। एंड उससे नेक्स्ट नंबर थर्टी टू इंटू वन, ये लास्ट नंबर है। तो आपके पास फैक्टर्स क्या होंगे, तो आप ध्यान से देखिए आपके फैक्टर्स हैं, ये सारे ही आपके फैक्टर्स हैं, one two four eight sixteen and thirty two, eight sixteen and thirty two, ये सारे हैं हमारे थर्टी टू के फैक्टर्स। देन ये हमारा सेट ए हो गया। अब आपको अपने सेट ए को लिखना है सबसे पहले डिस्क्रिप्शन मेथड में। तो देखिए फर्स्ट है आपका डिस्क्रिप्शन मेथड। डिस्क्रिप्शन में हम सिंपल लिख देंगे फैक्टर्स ऑफ थर्टी टू, ये हो गया आपका डिस्क्रिप्शन मेथड। सेकंड है आपके पास सेट बिल्डर फॉर्म, तो आप लिखेंगे एक्स सच डैट एक्स अब क्या है, सीधे लिखेंगे ना फैक्टर्स, क्योंकि और तो ऐसे रिप्रेजेंट नहीं कर सकते जब फैक्टर्स आ जाएं। तो x is a factor of thirty two, x thirty two के फैक्टर हैं। देन अब लास्ट में हमें क्या लिखना है, थर्ड पार्ट में हमें रोस्टर टेबुलर फॉर्म लिखनी है, टेबुलर मेथड या रोस्टर फॉर्म भी बोल सकते हैं। तो उसमें आपने क्या लिखने होते हैं, उसमें नंबर्स ही आने जो मैंने ऑलरेडी ऊपर लिख दिए हैं, one two four eight sixteen and thirty two, मैंने ऑलरेडी आपको लिख के दिखाया था, यही इसकी क्या है टेबुलर फॉर्म। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स भी कंप्लीट कर लिया हमने। क्वेश्चन नंबर सिक्स के साथ साथ हमने अपनी पूरी एक्सरसाइज 5.1 अच्छे से कंप्लीट कर लिया एंड आई होप आप सबको अच्छे से क्लियर भी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो please like share subscribe and press the bell icon, जिससे आपके पास न्यू वीडियोस की भी नोटिफिकेशन टाइमली आती रहे। Thank you for watching.